लॉकडाउन के इस पीरियड में आप किस प्रकार से एक स्वस्थ दिनचर्या को जिएं, कैसे अस्वस्थ होने से बचें और कैसे प्रसन्नतापूर्ण दिन को बिताएं, ये बताने का कोशिश करूंगा कि आप प्रातःकाल जब उठें तो दिन की शुरुआत आधा घंटे यौगिक आसनों से करें। अगर आप टहलने के शौकीन हैं और लॉकडाउन के पीरियड में टहलने नहीं जा पा रहे हैं तो घर के अंदर ही आप एड़ियों के बल, मतलब अपने पंजों को ऊपर उठा के एड़ियों के सहारे चलते हुए लगभग दो मिनट चलें और फिर एड़ियां जमीन से उठा के पंजे के बल सीधे स्ट्रेट घुटने को टाइट रखते हुए लगभग दो मिनट तक चलें। दो दो मिनट एड़ी के बल और पंजे के बल चलने से लगभग तीन किलोमीटर का मॉर्निंग वॉक के बराबर लंग्स को और काफ मसल्स को, थाइज को उतना एक्सरसाइज हो जाता है। दिन में घर में रहने पर लोग विभिन्न प्रकार की तली, मसालेदार चीजें, चटपटी चीजें खूब खाते हैं। मेरा सुझाव है कि प्रातःकाल नाश्ते में फल या ताजे फलों का रस लें, क्योंकि इस महामारी के समय हमें अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है, अपनी रेजिस्टेंस पावर बढ़ानी है। इसके लिए सिट्रस फ्रूट का जैसे संतरे, अंगूर का जूस या नींबू पानी का सेवन बहुत हितकारी है। खाना खाने के बाद एक छोटी हर को मुंह में डाल के चूसें, इससे भोजन आसानी से पचता है, साथ ही हमारे शरीर की प्रतिरोधात्मक क्षमता में भी वृद्धि होती है। सायंकाल चार पांच बजे जब सामान्य रूप से लोग चाय लेते हैं, उस समय आप ताजा मट्ठा या ताजे कटे हुए फल या ताजे फल का रस लें। अगर ये चीजें उपलब्ध नहीं हैं तो गुनगुने पानी में नींबू मिला के ले लें। रात्रि का भोजन बहुत हल्का करें और खाना खाने के तुरंत बाद पानी बिल्कुल भी ना पिएं।
नकूट।